आज का हमारा टॉपिक है EMI. EMI क्या होती है और EMI को कैसे कैलकुलेट करते हैं, आज के वीडियो में हम यही जानेंगे। मैं हूं आपके साथ नितिन पाल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल INSURANCE GURU। आपको इस चैनल पे इंश्योरेंस से रिलेटेड, वाहन से रिलेटेड और लोन और फाइनेंस से रिलेटेड बहुत से वीडियोस मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि EMI क्या होती है। तो फ्रेंड्स, जब हम कोई चीज़ परचेज करते हैं, कोई वस्तु परचेज करते हैं, तो उसकी एक साथ सारी की सारी पेमेंट ना करके हम इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करते हैं, तो उसे हम EMI कहते हैं। EMI की फुल फॉर्म होती है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। अब मान लीजिए हमने कोई कार परचेज की है या फिर हमने कोई टू व्हीलर या फिर हम कोई महंगा मोबाइल खरीद रहे हैं या फिर हमने लैपटॉप खरीदा या फिर हमने मान लीजिए अपने घर का निर्माण किया, तो हम ये सारी की सारी चीज़ें हैं, इनकी पेमेंट इकट्ठी नहीं करते हैं, बैंक से फाइनेंस इन्हें करवाते हैं, तो हम उसकी EMI बनवाते हैं। EMI कैसे कैलकुलेट करनी है आज के वीडियो में हम यही जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि EMI कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, EMI calculate करने के लिए हमें सबसे पहले कुछ इन्फॉर्मेशंस चाहिए होंगी। सबसे पहले हमें कॉस्ट पता होनी चाहिए, जो चीज़ हम परचेज कर रहे हैं उसकी क्या कॉस्ट है, क्या प्राइस है। उसके बाद मार्जिन मनी हमें पता होनी चाहिए, डाउन पेमेंट हमें पता होनी चाहिए कि बैंक कितनी मार्जिन मनी या फिर डाउन पेमेंट हमसे मांग रहा है। और फ्रेंड्स, उसके बाद हमें लोन का टेन्योर यानी कि उसकी कितने साल तक वो लोन चलेगा वो पता होना चाहिए और लोन का हमें अमाउंट पता होना चाहिए। और फ्रेंड्स, उसके बाद हमें सबसे इम्पोर्टेंट आईआर पता होनी चाहिए, यानी कि हमारे लोन पे कितना इंटरेस्ट हमें लग रहा है, लोन का इंटरेस्ट रेट क्या है। ये सारी चीज़ें हमें पता होंगी तो हम आसानी से EMI को कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल ले रहे हैं हम यहाँ पे एक प्राइवेट कार का। मान लीजिए हम एक कार खरीदने जा रहे हैं और उस कार की कीमत है पाँच लाख पिचहत्तर हज़ार छः सौ बीस रुपये। बैंक ने मार्जिन मनी हमसे ट्वेंटी परसेंट मांगी और वो हो जाएगी एक लाख पंद्रह हज़ार एक सौ चौबीस रुपये। तो फ्रेंड्स, पाँच लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ बीस रुपये का ट्वेंटी परसेंट हमें EMI के रूप में देना पड़ रहा है। लोन का टेन्योर तीन साल का है, यानी कि छत्तीस महीने का हमारा लोन चलेगा, हमें छत्तीस इंस्टॉलमेंट पे करनी है। आईआर यहाँ पे ट्वेल्व परसेंट ईयरली है। तो फ्रेंड्स, अब हमें कैलकुलेट करना है लोन का अमाउंट कि हम कितना लोन ले रहे हैं। तो लोन का अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए हमें वैल्यू जो होगी कार की उसमें से मार्जिन मनी को माइनस करना है। तो कार की वैल्यू है पाँच लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ बीस रुपये, जिसमें से हमने एक लाख पंद्रह हज़ार एक सौ चौबीस रुपये माइनस कर दिए और हमारा लोन अमाउंट है चार लाख साठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपये।
अब हम पूरे लोन के ड्यूरिंग टर्म में कितना इंटरेस्ट पे करेंगे ये कैलकुलेट करेंगे। तो उसके लिए हमें एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। लोन के अमाउंट को आईआर से मल्टीप्लाई करना है और टेन्योर जो होगा उसको हमें साल में लेके हंड्रेड से डिवाइड कर देना है। तो चार लाख साठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपये हमारा लोन अमाउंट था, उसमें हम बारह की आईआर जो है वो लगा रहे हैं। बैंक हमें बारह की आईआर लगा रहा है। तीन साल लोन चलेगा और उसके बाद हंड्रेड से इसको हम डिवाइड कर देंगे। तो फ्रेंड्स चार लाख साठ हज़ार चार सौ छियानवे इंटू ट्वेल्व इंटू थ्री ये हमें करना है। तो उसके बाद हमें हंड्रेड से इसको डिवाइड कर देना है। तो फ्रेंड्स मल्टीप्लाई करने के बाद ये आता है एक करोड़ पैंसठ लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ छप्पन रुपये, जिसको हम हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारे पास बनेगा एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये छप्पन पैसे हम पूरे लोन के टेन्योर में इंटरेस्ट पे करेंगे। तो फ्रेंड्स अब हमें कैलकुलेट करनी है EMI. ये तो हो गया सारा का सारा लोन अमाउंट कि हम पूरे लोन के टेन्योर में कितना जो है वो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। तो EMI calculate करने के लिए जो टोटल इंटरेस्ट होगा उसमें लोन अमाउंट को जमा करके टेन्योर जो होगा उसको महीनों में कन्वर्ट करके डिवाइड कर देंगे। तो हमारा टोटल इंटरेस्ट है एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये छप्पन पैसे, जिसमें लोन अमाउंट चार लाख साठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपये हम जमा करके छत्तीस महीने को उससे डिवाइड कर देंगे। छः लाख छब्बीस हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपये छप्पन पैसे को छत्तीस से डिवाइड करने पे सत्रह हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये हमारी मंथली EMI calculate होके आ गई। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम अपनी खरीदी गई वस्तु की EMI calculate कर सकते हैं, चाहे वो घर है, चाहे वो फ्रिज है, चाहे आपकी कार है, मोबाइल है या फिर लैपटॉप।